स्वागत है आपका techno yash channel में। मैं हूँ yash. जैसे कि आपको मालूम है, मैं make money online related videos आपके लिए लेकर आता हूँ। इस वीडियो में भी मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप घर बैठे-बैठे आसानी से यूएस डॉलर में कमा सकते हो। तो वो तरीका है data entry करके। data entry अगर किसको नहीं मालूम है तो मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। data entry बेसिकली होता क्या है, बहुत सारे बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है, उनके यहाँ पर बहुत सारे लोग फॉर्म भरते या फिर अकाउंट बनाते हैं या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है। तो उनको जब पर्टिकुलर पर्सन का जो फॉर्म है वो चाहिए रहता है तो उनको ढूंढने में बहुत सारी तकलीफ उठानी पड़ती है। तो वो क्या करते हैं कि एक एक्सेल शीट में सारी इंफॉर्मेशन भर के उसको एक टेबल के फॉर्म में अच्छे से ऑर्गेनाइज करके वो रखते हैं, ताकि उनको बाद में जो पर्टिकुलर पर्सन का फॉर्म चाहिए तो वो आसानी से ढूंढ पाए। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपने एक फॉर्म भरा है, आपके जैसे हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा है, तो वो क्या करते हैं, फॉर्म का एक नंबर डिसाइड कर देते हैं और नंबर के साथ में आपका जो नाम है वो एक टेबल के फॉर्म में करके आपको अपने जो डेटाबेस है उसमें सेव कर देते हैं। तो इससे क्या होता है, जब भी अगर आपको जो आपने जो ऑर्गेनाइजेशन में आपका जो फॉर्म है, अगर ऑर्गेनाइजेशन को अगर आपकी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो जो टेबल बना है वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर जाकर आपका नाम सर्च करके वहाँ पर जो आपका फॉर्म नंबर होगा वहाँ पर वो नंबर टाइप करेंगे और आपका जो फॉर्म है वो उसको आसानी से मिल जाएगा। इसी तरह से बहुत सारे data entry jobs अवेलेबल है ऑनलाइन पे। इस, इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारे ऐसे जॉब्स बताऊंगा जो कि आप बिना कोई स्किल्स के आराम से कर पाएंगे। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली समझाने वाला हूँ, तो चलिए उसके लिए अपने को चलना पड़ेगा स्क्रीन पे। और एक बात ध्यान में रखिएगा, ला वीडियो के एंड में आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ, उसको स्किप मत करना, वो ध्यान से सुनना, तभी आप इस जो तरीका बताऊंगा उस पर ही आप काम कर पाओगे और अच्छे से पैसे कमा पाओगे। तो चलिए मेरे स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ट्रू लेंसर यहाँ पर खुला हुआ है। आपको ट्रू लेंसर पे कैसे आपको साइन अप करना है वो आप यूट्यूब से आप सीख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको नहीं बताने वाला है। जैसे कि जैसे आप यू जैसे ही आप ट्रू लेंसर पे साइन अप कर लोगे तो आपको ब्राउज जॉब पे जाना है। अब जैसे ही आप ब्राउज जॉब पे जाकर data entry सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको ढेर सारे प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे जिनको अपना काम कराना है। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो कितने सारे प्रोजेक्ट्स हैं। तो यहाँ पर आपको इन प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट कोई चूज़ करना है जो कि आपसे सूटेबल हो, जो आप काम कर सकते हो। जैसा कि आप, मैं आपको कुछ प्रोजेक्ट्स बता देता हूँ। यहाँ पर I need a data entry operator for web research, तो इनको बेसिकली वेब रिसर्च के लिए एक data entry ऑपरेटर चाहिए जो कि ये पर आवर फोर हंड्रेड रुपीज़ देने वाले हैं। अगर आपको ये जॉब करना है तो यहाँ पर सिंपली आपको जो सेंड प्रपोजल का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको सेंड प्रपोजल पे दबाना है। अब जैसे ही आप सेंड प्रपोजल पे दबाओगे, यहाँ पर आपको सब कुछ दिख जाएगा कि कितने लोगों ने प्रपोजल भेजा है ऑलरेडी, कितने लोगों ने इसको विजिट कर चुका है और इसका स्टेटस क्या है। अगर जो ये जॉब है जिसको मिल चुकी होगी, अगर एक जन को भी मिल चुकी होगी तो यहाँ पर अवॉर्डेड लिख कर आ जाएगा। अगर ये जॉब ओपन होगी तो यहाँ पर ओपन लिख कर आ जाएगा। अब यहाँ पर पूरे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कि कौन क्या क्या रिक्वायर है उसको। यहाँ पर आपको प्रपोजल डिटेल्स भी मिल जाएंगी कि किस किस लोगों ने कैसे कैसे प्राइजेस में अपनी जो प्रपोजल है वो सेंड करके रखा हुआ है। बाजू में उसकी जो रिव्यूज़ है वो भी दिख पा रहे होगे आपको। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आपको ये जो काम है वो करना है तो यहाँ पर सेंड प्रपोजल का आपको ऑप्शन मिल रहा होगा, यहाँ पर आपको सेंड प्रपोजल पे दबाना है। अब यहाँ पर कुछ एरर आ रहा है कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसकी बिडिंग की जो लिमिट है वो पार हो चुकी है। अब यहाँ पर अपन लिमिट क्रॉस नहीं कर सकते, यहाँ पर अपन बिड नहीं कर सकते, अपन कुछ और ट्राई करते हैं आपको दिखाने के लिए। तो जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर बहुत सारे जॉब है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा expert in data entry and typing English and Tamil. तो यहाँ पर अपने को स्पेशल, तो यहाँ पर अपने को प्रपोजल सेंड करना है। तो यहाँ पर अपने को प्रपोजल सेंड करने के लिए यहाँ पर आपको सेंड प्रपोजल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर भी देखिए जैसे कि बिडिंग लिमिट क्रॉस हो चुकी है। यहाँ पर अगर आपको ऐसा आ रहा हो तो यहाँ पर आपको जो है फ़िल्टर कर लेना है कि आपको लेटेस्ट चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट लेटेस्ट ही आता है। अब यहाँ पर आपको जैसे कि दिख पा रहा होगा, यहाँ पर आपको कोई एक जॉब चूज़ कर लेना है। अब यहाँ पर जैसे कि दिख पा रहा होगा कि यहाँ पर सिर्फ सोलह ही प्रपोजल है। अब यहाँ पर आपको आपको दिखाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर आपको सेंड प्रपोजल पे क्लिक करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख पा रहा होगा कि ये जो प्रोजेक्ट है ये पहले से अवॉर्डेड हो चुका है। तो यहाँ पर आप स्पेशली ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर आपको प्रपोजल सेंड नहीं करना है, क्योंकि ऐसे ऐसे जो अवॉर्डेड जॉब होते हैं वो ऑलरेडी अवॉर्ड हो चुका है, अवॉर्डेड हो चुके हैं। आपको यहाँ पर जॉब नहीं मिलेगा। यहाँ पर उसके नीचे ही लिखा हुआ है कि need four articles on scam broker, please apply only it free and writer by profession, no entra no data entry. तो यहाँ पर आपको ट्रायल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको सेंड प्रपोजल पे क्लिक करना है और यहाँ पर सेंड प्रपोजल बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड प्रपोजल बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अपनी जो प्रोजेक्ट प्रपोजल डिटेल है कि यहाँ पर आपको भरनी है, आप कौन से इसमें एक्सपर्ट है, आप कितने दिनों में काम करके देख सकते हो, ऐसा कुछ लिखना है कि जो आपको काम देने वाला हो वो आपसे इम्प्रेस हो जाए और आपको काम दे दे। उसके नीचे आपको अमाउंट लिखना है और कितना वो डिपॉजिट करके रख देगा ट्रूलेंसर के पास में, उतना लिखना है और उसके बाद में यहाँ पर सेंड पर ऑप्शन क्लिक कर देना है। ध्यान देने वाली एक बात है कि बाजू में एक आपको नोट लिख कर आ रही होगी कि अगर ये जॉब किसी को अवॉर्डेड हो चुका है तो मुझे नोटिफाई कर देना। तो यहाँ पर अगर आपको नोटिफाई चाहिए तो यहाँ पर आपको बॉक्स पर क्लिक करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है। अब जैसे ही आप ये ब्लॉक्स बॉक्स पर क्लिक करते हो, आपका जो बिड किया हुआ प्रोजेक्ट है अगर वो किसको अवॉर्डेड हो चुका है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको जो एक महीने में बीस ही बिड मिलते हैं, बीस प्रोजेक्ट्स पर आप जो है प्रपोजल सेंड कर सकते हो। अगर आपने फ्री वाला प्लान लिया हुआ है, अगर आपने पेड प्लान लिया है तो आप की जो बीड है वो ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए बता दिया है, जैसे आपको यहाँ पर डिटेल लिखनी है, यहाँ पर अमाउंट लिखना है। और भी ऐसे बहुत सारे जॉब्स है जो आप आसानी से कर सकोगे। यहाँ पर मैं एक मिनट आपको बता देता हूँ, बहुत सारे ऐसे जॉब्स डेली यहाँ पर पर पब्लिश होते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि बहुत सारे जॉब है, यहाँ पर लिखा हुआ है new content writer a kick start opportunity for you. यहाँ पर आपको किक स्टार्ट भी मिल सकता है जो नए फ्रीलांसर है। यहाँ पर जो उसके नीचे लिख कर आ रहा है need a data entry specialist, need a data entry specialist, I need a data entry work. तो ये ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट होते हैं यहाँ पर डेली पब्लिश होते रहते हैं। आपको बस इतना काम करना है कि कोई भी अपना जो सूटेबल प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर चूज़ करना है और यहाँ पर बिड करना है ना कि जिसको कम से कम प्रपोजल मिले हुए हैं। और एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि आप ऐसे ही काम कर बिड करना जो कि आप हंड्रेड परसेंट कर सकते हो। अगर आप फिफ्टी परसेंट भी उसको नहीं कर सकते हो या नाइन्टी परसेंट भी उसको नहीं कर सकते हो तो कभी मत करना वो जॉब। ये मेरी एडवाइस है। अब यहाँ पर आपको ढेर सारे जॉब मिल सकते हैं। जब आप यहाँ पर साइन अप कर लोगे तो यहाँ पर आप देख लेना। अब यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए बता दिया है कि कौन-कौन से ऐसे जॉब्स होते हैं जो अवेलेबल होते हैं। यहाँ पर डेली डेली जॉब्स पब्लिश होते रहते हैं, आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ये सिर्फ ध्यान रखिएगा कि एक महीने के आपको सिर्फ बीस मिनट मिलते हैं और ये बिड करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अच्छे से बिड करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि इधर जो लोग होते हैं, जो फ्री वाले जो होते हैं, जो फ्री वाले फ्रीलांसर होते हैं, उनकी बीड ख़त्म करने के लिए जो पेड वाले फ्रीलांसर होते हैं वो नकली नकली प्रोजेक्ट्स यहाँ पर पब्लिश करते रहते हैं। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो आप नकली और असली प्रोजेक्ट में फ़र्क कर पाए। ऐसे वीडियो मैं आपके लिए बना कर लाऊंगा, पर उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। और वीडियो को अगर लास्ट तक देखा है और पसंद आया है तो यार वीडियो को लाइक कर देना और इस जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर देना ज़रूर से, और बाजू की जो घंटी है उसको बजा देना। तो तब तक के लिए आपको बाय बाय। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हुआ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।